नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PKGURUJee में। आज के इस वीडियो में हम विज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। तो जिन प्रश्नों की हम यहाँ बात करेंगे चलिए उनको देख लेते हैं। तो इसमें जो हमारा सबसे पहला प्रश्न है कि सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है। ठीक है, सबसे अधिक क्रियाशील धातु कौन सी है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है सोडियम, ऑप्शन बी है कैल्शियम, ऑप्शन सी है आयरन यानी कि लोहा, और ऑप्शन डी है पोटेशियम। तो इसका जो सही आंसर है वह है पोटेशियम, यानी सबसे अधिक जो क्रियाशील धातु है इन चारों में से वो है पोटेशियम। ठीक है, यानी इसका डी ऑप्शन सही है। आगे बढ़ते हैं कि सबसे क्रियाशील धातु तो है पोटेशियम, और क्रियाशीलता के आधार पर अगर हम देखें तो जो धातुओं का क्रम है सबसे ज्यादा क्रियाशील है पोटेशियम, उसके बाद सोडियम, फिर कैल्शियम और उसके बाद आयरन। ठीक है, तो ऑप्शन में था पोटेशियम सबसे ज्यादा, तो पोटेशियम सबसे ज्यादा क्रियाशील धातु है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ है। ठीक है, ये हमें बताना है कि पृथ्वी पर जो प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ है वह कौन सा है। Option A graphite, option B nitride, option C लोहा और ऑप्शन डी हीरा। तो इसका जो सही आंसर है वह है हीरा। ठीक है, तो हीरा इस प्राकृतिक रूप से पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे कठोर पदार्थ है। आगे बढ़ेंगे कि पृथ्वी पर प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले सभी पदार्थों में सबसे कठोर हीरा है, और जो हीरा है यह कार्बन का एक अपर रूप है। ठीक है, ये पूछा जाता है कि हीरा किसका अपर रूप है, तो जो हीरा है वह कार्बन का एक अपर रूप है जो कि एक अधातु है। ठीक है, हीरा क्या है, एक अधातु है। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक पदार्थ बहुत कठोर और बहुत तन्य है, यानी कि जो बहुत ज्यादा कठोर भी है और बहुत ज्यादा तन्य है कि इसके तार भी बनाए जाते हैं। Option A carborundum, option B tungsten, option C cast iron और ऑप्शन डी नाइक्रोम। तो इसका जो सही आंसर है वह है नाइक्रोम, यानी कि जो नाइक्रोम है वह बहुत ही ज्यादा कठोर होता है और बहुत ही ज्यादा तन्य होता है, यानी कि इसके तार आसानी से बन जाते हैं। आगे बढ़ेंगे कि जो कार्बोरंडम है, कार्बोरंडम है एल्यूमिनियम का अयस्क। ठीक है, ये पूछा जा सकता है कि एल्यूमिनियम का अयस्क क्या है, तो कार्बोरंडम क्या है, एल्यूमिनियम का अयस्क है, इसलिए इसमें एल्यूमिनियम के गुणधर्म होते हैं जो कि कठोर एवं तन्य नहीं है, क्योंकि जो एल्यूमिनियम है ये ना तो ज़्यादा कठोर होता है ना ही इसके तार ज़्यादा बनाए जाते हैं। फिर कास्ट आयरन जो है वह कठोर तो होता है किंतु दबाव इस पर पड़ जाए तो यह भंगुर प्रवृत्ति के होने के कारण यह तन्य नहीं है। ठीक है, कास्ट आयरन हम देखें कि कठोर तो है लेकिन यह तन्य नहीं है। फिर टंगस्टन, टंगस्टन का जो है वो गलनांक बिंदु तो अधिक है, यह एक तन्य धातु है लेकिन यह कैसा है, यह कठोर नहीं है। लेकिन जो नाइक्रोम है, नाइक्रोम क्या है, अभंगुर है इसलिए कठोर है और उच्च गलनांक के कारण यह तन्य धातु, यानी नाइक्रोम में यह दोनों विशेषताएं पाई जाती हैं, क्या कठोर है और तन्य धातु दोनों है, इसलिए इसका ऑप्शन सही था नाइक्रोम। आगे बढ़ेंगे कि सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है। ठीक है, हमें बताना है कि सबसे भारी प्राकृतिक तत्व कौन सा है। Option A uranium, option B mercury, option C सोना और ऑप्शन डी कैल्शियम। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है वह है यूरेनियम, यानी ऑप्शन ए इसका सही है। पर सबसे भारी जो प्राकृतिक तत्व है वह है यूरेनियम। आगे बढ़ेंगे कि सबसे भारी प्राकृतिक तत्व यूरेनियम है जिसका परमाणु भार 238.03 होता है और इसका जो घनत्व है यह 19.05 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर होता है। आगे बढ़ेंगे कि जो खनिज या मिनरल्स जिसको हम बोलते हैं क्या है। ठीक है, खनिज क्या है ये हमें बताना है। ऑप्शन ए है द्रव, ऑप्शन बी है अकार्बनिक ठोस, ऑप्शन सी है गैस और ऑप्शन डी है उपर्युक्त सभी। तो जो खनिज होता है वह एक प्रकार का अकार्बनिक ठोस होता है, यानी इस प्रश्न का बी ऑप्शन सही है। अब आगे बढ़ेंगे कि भूगर्भ शास्त्रियों के अनुसार जो खनिज होता है वह प्राकृतिक रूप से पाया जाने वाला एक अकार्बनिक ठोस होता है और इसकी संरचना कैसी होती है, रबाकृत होती है, यानी इसमें छोटे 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 दानों से यह मिलकर बना होता है, इसलिए इसको हम अकार्बनिक ठोस कहते हैं। आगे बढ़ेंगे कि जो शुद्ध सोना होता है यह कितने कैरेट का होता है, यानी शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है यह हमें बताना है। ऑप्शन ए 22, ऑप्शन बी 24, ऑप्शन सी 28 और ऑप्शन डी 20। तो इसका जो सही आंसर है वह है 24, यानी शुद्ध सोना जो होता है वह 24 कैरेट का होता है। आगे बढ़ेंगे कि स्वर्ण की शुद्धता डिग्री अथवा कैरेट में मापी जाती है। ठीक है, अगर हम सोने की शुद्धता मापेंगे तो इसको या तो डिग्री में मापेंगे या कैरेट में मापेंगे। जो विशुद्ध सोना यानी शुद्ध सोना होता है वह 1000 डिग्री अथवा 24 कैरेट का होता है। ठीक है, कहते हैं ना कि जो सोने की शुद्धता है वह 24 कैरेट की होती है, लेकिन यह 24 कैरेट का जब होता है तो यह बहुत ही मुलायम होता है, इसलिए इसका उपयोग आभूषण बनाने के लिए नहीं किया जाता। साधारणतः 10 से लेकर 22 कैरेट तक का सोना अच्छा माना जाता है। ठीक है, यानी कोई आपसे कहे कि हमारा जो सोना है, सोने के जो आभूषण हैं और 24 कैरेट के हैं, तो आप उसकी बात बिल्कुल मना कर दीजिए, क्योंकि आपने विज्ञान पढ़ी है तो आपको पता चल जाएगा कि 10 से लेकर 22 कैरेट का सोना ही अच्छा माना जाता है आभूषण बनाने के लिए। इसलिए जो आभूषण है वो 24 कैरेट से नहीं बन सकते, क्योंकि 24 कैरेट वाले आभूषण बहुत ही मुलायम होंगे, वो जल्दी ही टूट जाएंगे। आगे बढ़ेंगे कि निम्नलिखित में से किस पदार्थ में कैल्शियम विद्यमान है। ठीक है, हमें बताना है कि कैल्शियम किस में विद्यमान है। ऑप्शन ए चीनी मिट्टी, option B corundum, option C gypsum और ऑप्शन डी टेल्क। तो इसका जो सही आंसर है वह है जिप्सम, यानी जिप्सम में जो है वह कैल्शियम विद्यमान होता है। आगे बढ़ेंगे कि जिप्सम जो है एक खनिज है जिसमें सूक्ष्म तत्व गंधक एवं कैल्शियम प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ठीक है, तो जिप्सम में गंधक भी होता है और कैल्शियम भी होती है। रासायनिक संरचना की दृष्टि से यह कैल्शियम का सल्फेट है जिसमें जल के भी दो अणु उपस्थित होते हैं। ठीक है, तो जिप्सम जो है यह कैल्शियम का सल्फेट होता है और जिसमें जल के दो अणु उपस्थित होते हैं। इसका रासायनिक सूत्र है C A S O four into two H two O. ठीक है, इसमें यह जल के दो अणु हैं और C A S O four into two H two O इसका रासायनिक सूत्र है। आगे बढ़ेंगे, चूना पत्थर का रासायनिक नाम क्या है? Option A calcium carbonate, option B magnesium chloride, option C sodium chloride और ऑप्शन डी सोडियम सल्फाइड। तो इसका जो सही आंसर है वह है कैल्शियम कार्बोनेट, यानी चूना पत्थर का जो रासायनिक नाम है वह है कैल्शियम कार्बोनेट। आगे बढ़ेंगे कि चूना पत्थर जो है वह एक अवसादी चट्टान है जिसमें अधिकांश मात्रा में कैल्शियम कार्बोनेट C A C O three की होती है। इसमें सिलिका, एल्यूमिनिया और लोहा आदि अपद्रव्य अंतर्मिश्रित रहते हैं। आगे बढ़ेंगे कि प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम क्या है। ठीक है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम हमें बताना है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक नाम होता है वह होता है कैल्शियम सल्फेट। ठीक है, कैल्शियम सल्फेट को ही हम प्लास्टर ऑफ पेरिस बोलते हैं। अब अर्ध जल योजित कैल्शियम सल्फेट को सामान्यतः प्लास्टर ऑफ पेरिस कहते हैं। यह एक सफेद चूर्ण होता है जिसका उपयोग होता है शल्यक्रिया में पट्टियों के रूप में। इससे मूर्तियों और मूर्तियों के सांचे भी बनाए जाते हैं। इसका सूत्र होता है C A S O four into half H two O. ठीक है, पानी का आधा इसमें रहता है हाफ एच टू ओ, जिसको हम कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट के नाम से जानते हैं। Thank you दोस्तों, इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।